Bihar में मानसून की स्थिति बेहद ही कमजोर बनी हुई है। सावन के महीने में भी लोगों को जेठ की तपिश महसूस हो रही। रविवार को राज्य भर के 20 जिलों का तापमान लगातार बढ़ रहा। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के अंदर अगले 24 घंटे भीषण गर्मी वाला होगा। कहीं कहीं हल्की हल्की बूंदाबांदी के भी आसार हैं। वहीं बता दें आपको कि राज्य भर में बारिश की कमी का आंकड़ा तैंतालीस प्रतिशत पहुंच चुका है। वहीं रविवार देर रात दक्षिण मध्य बिहार में कुछ जगहों पर बारिश हुई है। मालूम हो कि बिहार में पिछले एक सप्ताह से मानसून रूठ गया है। गर्मी बढ़ गई है, किसानों की मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। धान रोपनी प्रभावित होकर रह गई है। जिस धान की पहले रोपनी हुई थी उन खेतों में भी अब पटवन की जरूरत महसूस होने लगी है। वहीं मानसून के आगमन के बाद से अब तक दो महीने के दौरान मात्र 340 मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई है। वहीं मौसम विभाग के अगर माने तो पटना सहित राज्य के अधिकांश भागों में कुछ दिनों तक बारिश के आसार नहीं है। बारिश नहीं होने से तापमान में बढ़ोतरी हो रही, जिसके कारण लोगों को उमस भरी गर्मी का सामना करना पड़ रहा। पिछले दो दिनों से भी गर्मी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार आज यानी कि 24 जुलाई तक बिहार के कुछ जिलों में मानसून की आंशिक सक्रियता देखने को मिल सकती है। वहीं आपको बताते चलें कि इस साल बिहार में अभी तक सामान्य से अड़तीस प्रतिशत कम बारिश दर्ज की गई। मौसम विभाग के मुताबिक अब तक तीन सौ बिरासी दशमलव आठ मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी, लेकिन मात्र दो सौ अड़तीस दशमलव एक मिलीमीटर बारिश ही सूबे में हुई है। किसानों के लिए भी ये खास जानकारी है कि अभी आपको फिर से बता दें कि मौसम विभाग ने ये कहा है कि राज्य के अंदर अगले 24 घंटे भीषण गर्मी वाला रहने वाला है। कहीं कहीं हल्की फुल्की बूंदाबांदी के भी आसार हैं। वहीं राज्य भर में बारिश की कमी का आंकड़ा 43 प्रतिशत पहुंच चुका है। रविवार देर रात दक्षिण मध्य बिहार में कुछ जगहों पर बारिश देखने को मिली।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.